पहली पहली बार मुहबद तो हेलो गयाज वेलकॉम टू माइव यूटूब चनल तीच बाइस्टी तो आज हम लेकर आच चुके हैं एक जबरदस्त न्यू ट्रेंडिंग एस्टेटस वीडियो तो आज हम सिखने वाले हैं कि अपने फोटो या दूसरे के फोटो के साथ इस तरह का ट्रेंडिंग एस्टेटस वीडियो कई से बना तो अगर मेरे चैनल पर आप नहीं है तो लाइक सब्सक्राइब कर दिजिए ताकि आप सबीको ऐसी एस्टेटस वीडियो मिलती रहे है शुले गाइज सबसे परिया है मैं मैंस्टेव ब्सक्राइब कर लेए और करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस्टी इनीक आपने लेगा उसके बाद वालाइगं पर क्लिक करते हैं उसके बाद हम सेटन बाइन का रेश्व ले लेते हैं उसके बाद हमे एक फोटो सिलेक्ट कर लेते हैं इस फोटो पर किलिक करके इसका टामलाइन दुरेशन हमें 20 सीकेंड कर देना है कि उसके बाद जुम वाले अप्ट्टन पर क्लिक करके बराबर पर क्लिक करके इस फोट्टो के इस तरीके से जुम कर लेना है कि अनल ऑठ कट कि उसके बाद ओके कर देना है फिर से फोटो पर क्लिक करके औस पर उसको एनेबर करतना अप्रतने उत्सकर अरे पारा सब्सक्राइब के ने कि उसके बाद कांट्रेस्ट को थोड़ा सा बढ़ा देना है उसके बाद सेचुरेशन को काम कर देना है सैपर मैंने सैपर उसके बाद नीचे चले आना है और हुग को 18 पर कर देना है उसके बाद 2K कर देना है उसके बाद लेयर पर क्लिक करके मेडिया पर क्लिक करके उसके बाद हम लेयर पर चले जाएंगे और एफेक्ट वाले अप्शन दिख रहा है उस पर हम क्लिक कर देंगे उसके बाद हम नीचे चले आएंगे और basic effect पर क्लिक करके first value option को ले लेंगे उसके बाद इसका timeline duration हम video class तक कर देंगे उसके बाद इसे हम full screen पर इस तरीके से zoom करके लगा लेंगे उसके बाद हम setting पर क्लिक करेंगे और stand को 4 पर करके ok कर देंगे करेंगे और मेडिया पर क्लिक करेंगे और मेडिया पर क्लिक करके एक template वीडियो ले लेंगे इस template वीडियो के link हम description में डाल देंगे आप वहाँ पर जाका download कर लेंगे उसके बाद a screen बाले अप्शन दिख रहा है उस पर हम क्लिक करेंगे उसके बाद रम फोल स्क्रीन करदेंगे कि उसके बाद ok करके फिर से इस template वीडियो पर क्लिक करेंगे और नीचे blending वाले option में हम चले जाएंगे उसके बाद screen करदेंगे ऑच करदेंगे means के बाद home we say template video पर क्लिक करेंगे उस में लागे हुए योग हम यूट कर देंगे और को के कर देंगे कि उसके बाद हम फिर से लेयर पर चले जाएंगे और मेडिया पर चले जाएं गये उसके बाद हम एक फोंटो हरेक्ट कर लेंगे इस पोटो को इस फ्रेयम Aram Cut कर लेंगे तो चले हम क्रोपिंग में सब्सक्राइं or और हम क्रोपिंग में चलते है तो हम्कुरोपिंग में चले आते हैं और रफ्रपिंग मांने के बाद हम इस फ्रेय के से हम कट कर लेते हैं उसके बाद मार्स वाल आप्शन को इनेवल करके फेदर को हां बीस पर कर देते हैं उसके बाद ओके कर देते उसके बाद फिर से इस पॉइंट पर क्लिक का के इसका टाइम लाइन डूरेशन हमें चार सीकेंड कर देना है कि उसके बाद इस पॉंटो का में इस फ्रेम में एजेस्ट कर देना है कि उसके बाद फॉंटो का हम लास्ट में इतने पर राख लेना है अ और फिर से लेयर पर किली करके मेड़े पर क्लिकर करके एक फोटो और सिलेक्ट कर लेना है और इस फोटो को लाट में चले आना है और फ्रेम अनुटा कर लेना है तो क्रोपिंग में हम चले जाएंगे क्रो क्रोपिंइंट मोने के बात आम मीं फोटो को इस तरीक है से उसके गड़ कर लेंगे कि उसके बाद माक्सुल ऑफ्शन को permettre फैदर कंट कर लेंगे उसके बाद हम कर देंगे अफ़िर्स फटोपर कर किस फटो गाहम इस फ्रेम इस प्रेमानिक क्शन कर देंगे उसके बाद इस फोटो को टाइम डूरेशन को में चार सिकेंड कर दिना उसके बाद इस फोटो को कि लास्ट में इतना इतने पर आजाना है और पर क्लिक करके मेडिया पर क्लिक करके एक फोटो और सिलेक्ट कर लेना है है हाँ हाँ है इसके बाद पटो को टन में चले आना है और ünनीय क्लिकão मेंách लेकिन आने के बाद हमें प्रोडर गिश्ब्री सब्सक्राइक के पड़िए हैं कि उसके बाद मारिकस सब्सक्री आशन को इनेबल कर को फेदर के 20 पर करण दो है और ओके कर देना है उसके बाद इस फोटो को हमें इस फ्रेम में लगा लेना है उसके बाद फिर से इस पोटो को यहां पर लास्ट के यहां पर चल आना है और लेयर पर क्लिक करके मेडिया पर क्लिक करके एक फोट और इस लेक्ट कर लेना है और इस फोटो को भी हमें को रखने में चले जाना है और कॉट कर लेना है और मैक्स लाप्शन कुई नेवर करके फेदर को बीस पर कर लेना है और ओके कर देना है उसके बाद फिर से इस फोटो को लास्ट में चले जाना है और इस फोटो का हमें इस फ्रेम में एजेस्ट कर देना है कि मैं है एजेस्ट करने के बाद फिर से में शुरूब में आ जाना है उसके बाद हम शुरू बाले फोटो पर क्लिक करके आउट अनुमेसां स्लाइट टू राइट लगा देना है और ओके कर देना है उसके बाद फिर से सिकेन बाले अप्शन पर क्लिक करके इन एनिमेशन स्लाइट लगा देना है और ओके कर देना है फिर से क्लिक करके आउट एनिमेशन स्लाइट लगा देना है और ओके कर देना है फिर से तिसरे फोटो पर क्लिक करके इन एनिमेशन दिना उसके बाद चौत है फोटो पर किली करके इन इनिमेशन स्लाइट टू रैट कर देना है जोस्तो हमें यह आद राखना है कि शुरु वाले फोटो में आवट अनिमेशन लास्ट वाले फोटो में इन इनिमेशन लगाना पड़ता है और बीच में जितने फोटो परेगा इन सब में आटनी मेंसमा इने इमेशन क Ö वह डव डिद लगाना पड़ता ह। मिदास अ उसके बाद हम शुरू में चले जाते हैं और शुरु बाले फॉंटो पर क्लिक करके त्री डाट पर क्लिक करके इस फॉंटो को हम डूब्लिकेट कर लेते हैं इस डूब्लिकेट फॉंटो को हम यहां पर लाकर क्रोपिंग बाले अप्शन में चले जाते हैं और वन बाई वन करें से में हम कॉट कर लेते हैं उसके ज्यस्ट करने के बाद और फिशकेंट बाले फोटो पर किली करते हैं है और ठीडर पर किली करके इस फोटो को भी हम डूब्लिकेट कर लेते हैं अब दूब्लिकेट फोटो का यहाँ पर चले जाते हैं और वन बाइवान कोईरेशन फोटो का उसके बाधा हम ओके कर देते हैं उसके बाद हम अपाप पूटो को जाच वड़ा कर देते हैं और इसमें एजयस्ट कर देते हैं उसके बाद आपके कर देते इसके बाद प्रेसे हम तिसरे बाद पॉंटों पर क्लिक करते हैं और त्रेडर पर क्लिक करके इस पॉंटों को भी हम डुबिकेट कर लेते हैं आफ यह थो दो लिकेट करके करने के बाद हम क्रोपिंग आप्सरिप छले जादें और यह बायँ वन पूरेसे में हम कर लेता हैं और खं़ करके फिर से हम डूबली केट फ़ॉट पर क्लिक करके साइश च्वोटा करके इस फ्रेम में हम एजैस्ट कर देते हैं को उसके बाद कर देते हैं उसके बाद फिर से हम चौ्थे वाले फोट कीलिक करते हैं और एंस फोटों को भी हम डूब्ली केट कर लेते हैं उसके बाद हम कुरूपिंग बाला अप्शन में चले जाते हैं और वन बाइवन कुरेशन में काट करके ओके कर देते हैं उसके बाद हम फिर से डुबलिकेट फोटो पर क्लिक करते हैं और साइच छोटा करके हम इस फ्रेम में लगा लेते हैं उसके बाद हम इस टेंप्लेट वीडियो पर क्लिक करते हैं और फ्रेडर पर क्लिक करके बैरिंग टू फ्रांट कर देते हैं उसके बाद हम ओके कर देते हैं उसके बाद हम फिर से लेयर में चले जाते हैं और मीडिया में चले जाते हैं और बैग्रांड में जाकर एक वाइट कर देता है इस वाइट कर लिटे का बैर्ग्रांड को टा 지원 कर देते हैं इस सब्सक्राइब कर कि चले जाते हैं इसके बाद हम सरकल में चले जाते ein और डेक आ जाते हैं उसके बाद हम वाइड क्लरलर को वाइगरेड पर कीलिक करते हैं और इस तरह से हम रॉकेट करके यहाँ पर जूम करके कुछ कर देते हैं है उसके बाद हम फिर से लियर पर कनी करते हैं मेडिया पर क्लिक अचाहते हैं और एक लिरिक्स वीडियो ले लेते हैं जिस लिरिक्स वीडियो से हम इस्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं उसके बाद इसे थोड़ा सच्वाटा करके इस तरीके से हम रूटेट कर लेते हैं और यहां परलाकर रिजेस्ट कर देते हैं उसके बाद हम ब्रेंदिंग वाले में चले जाते हैं और मॉल्टी प्रेपर क्लिक कर दे हैं उसके बाद हम अब फिर से लिक्स वीडियो पर क्लिक करते हैं और उसका साय छोटा कर देते हैं है है किस अरो के का देते हैं सो सदस्तु हमरा फिडि बन कर रेडी हो चुका है तो देकि हमारा वीडियो की तरह का बनाएं क पहली पहली बार महबत की है जो दोस्तो हमारा वीडियो बहुत कमाल का लग रहा है है जो उसके बाद हम से अब लप्सन पर क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट कर देंगे सो है दोस्तो आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और लाइक सब्सक्राइब भी करते हैं जाना अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में